मानव नेत्र। मानव नेत्र परिचय। मानव आंख प्रकृति में आंखों के एक सामान्य समूह जिसे कैमरे के समान आंखें कहा जाता है के अंतर्गत आती हैं। फिल्म के बजाय मानव आंख रेटिना नामक एक प्रकाश के प्रति संवेदनशील झिल्ली पर प्रकाश को केंद्रित करती है। मानव आंख एक करोड़ रंगों को पहचान सकती है। मानव आंख की संरचना। मानव आंखों में काले रंग के आइरिस के चारों तरफ काफी बड़ा सफेद रंग का व्यापक श्वेत पटल होता है, जिससे ये पता लगाना आसान होता है कि आप किस दिशा में देख रहे हैं। हमने सब आरंभिक प्रजातियों में से लगभग आधे में आरंभिक आंखों के बाहरी संरचना की तुलना की और इससे ये पता चलता है कि इस प्रकार की विशेष संरचना सिर्फ मानव आंख में ही है। मनुष्यों में आंख के पूरे आकार में उजागर श्वेत पटल का अनुपात सबसे ज्यादा होता है, जो अपने आप में क्षैतिज दिशा में लंबा होता है। हमें लगता है कि इस प्रकार की संरचना इसलिए है कि दृश्य क्षेत्र का विस्तार ज्यादा हो, जिससे आंखों की गतिविधि विशेष रूप से क्षैतिज दिशा में अधिक हो और एक अन्य व्यक्ति के देखने की दिशा का पता लगाने में आसानी हो। मानव आंखों की कार्यप्रणाली। कॉर्निया एक पारदर्शी संरचना है जो आंख के एकदम सामने होता है और आने वाले प्रकाश को केंद्रित करने में मदद करता है। कॉर्निया के पीछे एक रंगीन गोल आकार की झिल्ली होती है जिसे आइरिस कहा जाता है। आइरिस में एक समायोज्य गोल खुली जगह होती है जिसे पुतली कहा जाता है, जिससे आंख आने वाले प्रकाश की मात्रा के अनुसार खोली या बंद की जा सकती है। रेटिना में रॉड एवं शंकु कोशिकाएं जागृत प्रकाश धारणा तथा रंग में भेद और गहराई की अवधारणा को अनुमति प्रदान करती हैं। मानव आंख का परिमाप। वयस्कों की आंखों के परिमाप में एक दूसरे से केवल एक या दो मिलीमीटर का फर्क होता है। वयस्कों में आंख में लंबवत दूरी क्षैतिज दूरी से आमतौर पर 24 मिलीमीटर कम होती है, जो जन्म के समय 16-17 मिलीमीटर यानी 0.65 इंच होती है। नेत्रगोलक तेजी से बढ़ता है। ये तीन साल की उम्र में 22.5 से 23 मिलीमीटर लगभग 0.89 इंच हो जाता है। तेरह साल की उम्र तक आंख अपना पूरा आकार पा लेती है। वयस्क आंख पीछे से आगे तक लगभग 24 मिलीमीटर होती है। इसका आयतन 6 घन सेंटीमीटर यानी 0.4 घन इंच होता है और भार 7.5 ग्राम यानी 0.25 आउंस होता है।
मानव आँख के भाग। आँख तीन परतों से बनी होती है, जिसमें तीन पारदर्शी संरचनाएँ होती हैं। सबसे बाहरी परत, जिसे तंतुमय झिल्ली के रूप में जाना जाता है, कॉर्निया और श्वेत पटल से बनी होती है। मध्यम परत, जिसे संवहनी झिल्ली या यूविया के रूप में जाना जाता है, रक्तक, सिलियरी पदार्थ और आइरिस से बनी होती है। सबसे अंदर रेटिना होता है, जिसे रक्त प्रवाह, रक्तक तथा रेटिना वाहिकाओं से प्राप्त होता है। फील्ड ऑफ व्यू। एक व्यक्ति के आंख की दृष्टि का दायरा नाक से लगभग पचानवे डिग्री दूर, पचहत्तर डिग्री नीचे और 60 डिग्री नाक की ओर तथा 60 डिग्री ऊपर की ओर होता है, जिससे मनुष्य लगभग 180 डिग्री सामने क्षैतिज क्षेत्र में देख सकता है। नेत्रगोलक के घूमने की दिशा 90 डिग्री होने के कारण देखने का दायरा लगभग 270 डिग्री तक हो जाता है। कनपटी से 12 से 15 डिग्री और क्षैतिज से नीचे 1.5 डिग्री ऑप्टिक तंत्रिका या अंधा स्थान होता है, जो मोटे तौर पर 7.5 डिग्री ऊंचा और 5.5 डिग्री चौड़ा है। नजदीक देखने की अनुक्रिया। नजदीक देखने के लिए समायोजन करने हेतु रेटिना पर एक छवि का ध्यान केंद्रित करने में तीन प्रक्रियाएं शामिल होती हैं। ये तीन प्रक्रियाएं इस प्रकार हैं। स्मृति या वर्जेंस का संचार, पुतली सिकुड़ना, लेंस का समायोजन, स्मृति या वर्जेंस का संचार। जब कोई दूरबीन दृष्टि के साथ एक वस्तु को देखता है तो आंखों को एक ऊर्ध्वाधर धुरी की चारों ओर घूमना चाहिए ताकि छवि का प्रक्षेपण दोनों आंखों में रेटिना के केंद्र में हो। करीब से एक वस्तु को देखने के लिए आंखें एक दूसरे की तरफ घूमती हैं, अभिसरण, जबकि दूर की वस्तु देखने में वे एक दूसरे से दूर घूमती हैं। पुतली का सिकुड़ना। लेंस प्रकाश की किरणों को किनारे से उतनी अच्छी तरह से नहीं मोड़ सकते हैं जितना अच्छी तरह से वे केंद्र के करीब कर सकते हैं। इसलिए किसी भी लेंस द्वारा उत्पादित छवि किनारों के आसपास कुछ हद तक अस्पष्ट होती है। यह परिधीय प्रकाश किरणों को पर्दे से बाहर करके और केवल बेहतर केंद्रित केंद्र पर देखकर कम किया जा सकता है। लेंस का समायोजन। लेंस की वक्रता को बदलने के लिए सिलियरी मांसपेशियों द्वारा लेंस समायोजन किया जाता है, जो लेंस के चारों तरफ होती हैं। यह सिलियरी मांसपेशियों के व्यास को संकरा कर देता है, दोलनमय स्नायु के तंतुओं को आराम देता है और लेंस को अधिक उत्तल आकार में शिथिल होने की अनुमति देता है।